पर भारती जनता पार्टी के प्रवक्ता सुधाई शुत्र रुवेदी ने कहा कि इस घटना की सुनिवजित तरीके से इसे अंजाम दिया गया दिली में एक पत्रुकार वारता में उन्होंने कहा कि इस मामले में उत्र प्रदेश सरकार के एक मंत्री का नाम सामने आने के बाद भी राज्य सरकार द्वारा कोई खंडन नहीं किया जाना संदेख को पुखता करता है प्रचुर मात्रा में उपलब्द थी परत फिर भी अधिकारवाई की अनुमती नहीं थी इससे साफ है यह घटना कोई अनायास रूप में घटित नहीं होई है बलकि उत्तर प्रदेश सरकार की एक सुनियोजित व्यवस्था के तह है मुख्य मंत्री के सीधे परिवार के हैं वह लोग सनलिप्त है कि मिए और अभी तक कि जाच के नाम पर कोई प्रभावी करवाई तो छोड़िये मुख्य मंत्री आकर या कहने का साहस नहीं कर पा रहे हैं कि सरकार के वरिष्ट मंत्री जो कि उनकी रिष्टेदार हैं उनका इससे कोई लिजा देना नहीं